सरकार को वोट देता रहा है।
भारत का इतिहास में ये नौ साल का हमारे जर्नी है, ये बहुत ही मेमोरेबल है और एक दृष्टि से देखा जाएगा तो हमारे लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट का ये एक समय है। नौ साल पहले हमारा देश का क्या हालत था और आज नौ साल के बाद में मोदी जी के नेतृत्व में जो सरकार चल रही है, उसके बारे में एक आकलन अगर करेंगे, अगर डीपली स्टडी करेंगे तो आपको फ़र्क बहुत अच्छी तरह से नज़र आएंगे। आजकल पॉलिटिकली बयानबाजी करते करते में असली जो विकास हुआ है वो छूट जाता है और किसी लोगों को तो गुमराह करके वो जो असली मुद्दा है उससे लोग भटक भी जाते हैं। मैं अगर पिछले नौ साल के जो टेन्योर है मोदी जी के नेतृत्व में हमारे सरकार चल रही है, मोटा मोटा देखा जाएगा तो हम अर्थव्यवस्था के दृष्टि से ग्यारहवीं पोजीशन में थे, इलेवेंथ पोजीशन। आज हम दुनिया का पांचवी सबसे बड़ा अर्थशक्ति बन के उभरे हैं और अगले दो तीन साल के अंदर में हम दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा इकोनॉमी बनने जा रहे हैं। और ये अचानक ऐसा हुआ नहीं है। हर वक्त इकोनॉमी का हर पहलू को देखते हुए जो निर्णायक फैसला और निर्णायक कदम उठाए गए हैं, उसके वजह से जो रिफॉर्म हुआ है, जिसके वजह से ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है इकोनॉमी में, इसलिए हम आज दुनिया का सबसे बड़ा इकोनॉमी में से एक बन गया है। अगर आप थोड़ा सेगमेंट वाइज करके देखेंगे तो सबसे पहले तो इंफ्रास्ट्रक्चर, हमारा देश का इंफ्रास्ट्रक्चर आज के दिन में आप देखेंगे, चाहे वो रेल हो, चाहे वो रोड का हो, चाहे एयरवेज हो, चाहे वो टेलीकम्युनिकेशन के दृष्टि से भी हो, हर दृष्टि से गांव से गांव दूर दूर तक सब जगह इंफ्रास्ट्रक्चर बन गया है। अब जब आप हाईवे में चलते हैं तो आपको फ़र्क अपने आप नज़र आता है कि नौ साल पहले क्या हालत था और नौ साल के बाद हम कहाँ पहुँचे हैं। हमारा, मैं जैसे arunachal pradesh आता हूँ, हम हम सपने में भी नहीं सोचते थे कि हम इतना जल्दी हमारा वहाँ एयरपोर्ट बन जाएंगे और दिल्ली से हम सीधा अरुणाचल पहुँच जाएंगे तीन घंटे के अंदर में। ये सब चीज़, ये जो नौ साल में जो हुआ है, नौ साल बिल्कुल कमाल का हो गया है एक दृष्टि से। फिर हमारे आप युवाओं के बीच में जाकर के देखिए, टोटल चेंज माइंडसेट, एक पॉजिटिव माइंडसेट, एक कॉन्फिडेंट माइंडसेट आपको देखने को मिलेंगे। जैसे कि sports में आप देखिए, मैं खेल मंत्री भी रहा हूँ। पहले हमारे जो खिलाड़ी हैं वो जब ओलंपिक्स में जाते थे, एशियन गेम्स में, वर्ल्ड चैम्पियनशिप, कॉमनवेल्थ में जाते थे, तो हम बिल्कुल वो जो कॉन्फिडेंस जो चाहिए था वो बिल्कुल हम में नहीं होते थे। हमारा खाने पीने का व्यवस्था, हमारे जो कपड़े का स्टैंडर्ड्स या जो भी बैकअप सिस्टम था वो खंडित था, बिखरा हुआ था, कोई ऑर्गेनाइज तरीके से नहीं होते थे। अब हमारा खिलाड़ी जब बाहर में जाते हैं तो फुल्ली कॉन्फिडेंट होके जाते हैं कि हम जीतने के लिए आए हैं। खेल में हार जीत होते हैं, लेकिन ये जो कॉन्फिडेंस है कि हम जीतने के लिए आए हैं, मेडल लेने के लिए आए हैं, ये कॉन्फिडेंस फिर से देखने को मिला है और एक स्पोर्टिंग पावर हाउस के रूप में भारत उभर के आ रहे हैं। पिछले ओलंपिक्स में, टोक्यो ओलंपिक्स में हमने सात मेडल जीत करके रिकॉर्ड भी बनाया। इसके बाद में अगर आप आम जो पब्लिक, जो कॉमन मैन का आप दृष्टि से देखिए, जो कॉमन आदमी का सुविधा स्वच्छ भारत अभियान से लेकर के गांव-गांव तक, घर-घर तक पीने का पानी पहुंच रहा है, हर घर में बिजली पहुंच रहा है, गैस का चूल्हा पहुंचाया जा रहा है, गैस कनेक्शन सबको मिल रहा है, दूर दराज इलाके तक मोबाइल टावर लग गया है। आज फार्मर वो एप्लीकेशन जो मोबाइल ऐप यूज़ करके अपना जो साइंटिफिक नॉलेज या इनपुट्स उसको सीधा सीधा प्राप्त हो रहे हैं। फिर आप देखिए एक वेंडर, एक स्ट्रीट में चाय बनाने वाला आदमी, वो भी मोबाइल फ़ोन के ज़रिए, डिजिटल पेमेंट के ज़रिए अपना धंधा कर रहा है। अब चिदम्बरम साहब जैसे लोग, congress के लोग मजाक उड़ाते थे कि डिजिटल India कहाँ होगा, India में गांव का आदमी कैसे मोबाइल फ़ोन यूज़ करेगा, एक स्ट्रीट वेंडर कहाँ से डिजिटल पेमेंट करेगा। आज ये सारा सच्चाई हो चुके हैं। तो हमने जब 2014 में pm modi साहब का जन धन योजना जब लॉन्च किया था तो मजाक उड़ाया था कि पैसा है ही नहीं, अकाउंट खोल के क्या करेगा, बैंक अकाउंट में क्या होगा, ऐसा मजाक उड़ाते थे। आज उसी बैंक अकाउंट में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र सीधा अकाउंट में जमा हो जाता है। पहले तो अगर आपको 400 रुपया सेंट्रल गवर्नमेंट का कोई बेनिफिट मिलना है तो 400 रुपया प्राप्त करने के लिए आप बीडीओ के पास जाओ, जेई के पास जाओ, पीडी के पास, फिर जा कर के कागज़ पत्र के लिए हालत ख़राब हो जाता है, तो आपका समय बर्बाद और उसमें खर्चा हो जाते हैं। आजकल एक बटन दबाते हैं, अकाउंट में पहुंच जाते हैं। तो आम लोगों का लाइफ ट्रांसफॉर्म हो चुके हैं। कॉन्फिडेंट इंडिया का आज पूरा स्वरूप आप देश भर में देख रहे हैं। दुनिया में आप जाइए, किसी भी देश में, आप मंत्री एमपी छोड़ दीजिए, एज एन इंडियन किसी भी देश में आज जाइए, मोदी जी का नाम लेता है और इंडिया का नाम लेता है। मैं तो विदेश कितने बार गए हैं, मैं लगभग 155 देश घुमा हुआ हूँ। मंत्री बनने से पहले जब हम बाहर, बाहर जाते थे एज ए एमपी या एज ए नागरिक के हिसाब से जाते थे, लोग सोचते थे कि इंडिया से आया है तो ये नौकरी के लिए आया होगा या कोई बड़ा कंट्रीब्यूशन देना तो है नहीं इंडिया से, ऐसा एक हमको नज़रअंदाज करते थे। आज जब हम कहते हैं कि हम इंडिया से आए हैं तो लोग कहते हैं कि वाह, इंडिया जो आज एक उभरता हुआ शक्ति, एक ग्लोबल लीडरशिप का रोल प्ले करते हुए मोदी जी का एक नज़रिया वो दुनिया देखता है कि इंडिया का जो प्रोग्राम पॉलिसीज़, ये इंडिया का विजन है, वो विश्व के लिए बहुत लाभदायक रहेगा। ये सारा चीज़ जब देखने को मिलता है तो हमको प्राउड होता है। आज दुनिया में सबसे पॉपुलर लीडर narendra modi जी हैं, ये कहने से मैं bjp का है सिर्फ नहीं, एज एन इंडियन, एक भारतीय होने के नाते फक्र होना चाहिए। ये तो कोई पार्टी का विषय नहीं है। हमारे देश का नेता दुनिया का सबसे लोकप्रिय नेता बन जाता है तो इसका श्रेय सबको लेना चाहिए। ये हमारा प्रधानमंत्री है, सिर्फ bjp वालों के लिए नहीं, सिर्फ सरकार के लिए नहीं, हर एक आदमी को फक्र होना चाहिए। तो उसी प्रकार से हमारा north east देखिए, north east, north east में जब लोग पहले नौ साल पहले।
एक एक क्वेश्चन मैं कट कर।